ओम श्री गणेशाय नमः। मित्रों, मैं राघवराम मिश्रा आप लोगों का अपने इस यूट्यूब चैनल पर एक बार पुनः स्वागत करता हूँ। आज हम बात करने वाले हैं धनु राशि के मूल नक्षत्र की महिलाओं के विषय में। मूल नक्षत्र की महिलाएँ कैसी होती हैं, इनका पारिवारिक जीवन कैसा होता है, इनका संतान सुख कैसा होता है और इनका इनके पति के साथ कैसा रहन सहन होता है, इनकी धन की स्थिति कैसी होती है आदि के विषय में हम बात करेंगे। अब चूँकि धनु राशि में मूल नक्षत्र मुख्य नक्षत्र में आता है, मूल का अर्थ होता है जड़, तो ये मूल नक्षत्र की जो महिलाएँ होती हैं ये मध्यम कद की होती हैं और कहीं-कहीं पर तो ये थोड़ी और छोटे कद की भी होती हैं, लेकिन यह है कि शारीरिक तौर पे ये हष्ट-पुष्ट होती हैं, स्वस्थ होती हैं, गोल चेहरा होता है, आंखें बड़ी-बड़ी होती हैं और बड़ा आकर्षक चेहरा इनका होता है। इनका जो आप शरीर देखोगे एक भरा पूरा शरीर होता है, लेकिन ये छोटी कद की ज़रूर होती हैं, लेकिन दिमाग की बहुत तेज होती हैं। इनकी याददाश्त आप देखोगे तो लोहा मान जाओगे, कोई भी बात इनको कभी भूलती ही नहीं है। बचपन की बात इनको साठ के बाद भी पूछोगे बिल्कुल हूबहू वैसे बताएंगी। यही कारण है कि मूल नक्षत्र के लोगों के बारे में एक कहावत है कि ये शुभ नहीं माने जाते हैं, परंतु ये असत्य है। मूल नक्षत्र की जो पुरुष या महिला कोई भी हो तो ये वैसे तो इनके बचने की संभावना कम होती है, परंतु अगर ये जीवित बच जाते हैं तो ये बहुत बड़ा राजभोग करते हैं। अपने जीवन में मूल नक्षत्र की महिलाएं अपने बलबूते पर इतना धन अर्जित करती हैं कि इनको किसी अन्य की सहायता लेने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। मूल नक्षत्र की महिलाएं किसी की मदद करना हो तत्पर मदद करती हैं, लेकिन ये जिसको मदद कर देती हैं वो उल्टे इनको मदद के बजाय फिर धीरे-धीरे इनसे दूरी बना लेता है। फिर भी मूल नक्षत्र की जो महिलाएं हैं वो अपने आचरण में कोई परिवर्तन नहीं करती हैं, यानी कि वो फिर लोगों का मदद करती रहती हैं।
अब चूँकि इनका पारिवारिक जीवन के बारे में हम बताएंगे, परिवार, धन, वाणी। मूल नक्षत्र की महिलाएं वैसे तो बड़ा परिवार में जन्म होता है, कभी-कभी ये मध्यम परिवार वाली होती हैं, लेकिन मूल नक्षत्र की महिलाओं को माता-पिता का सुख मिलता है, लाड़ प्यार भी मिलता है और ये अपने परिवार की सेवा करने में तत्पर रहती हैं। कोई भी काम हुआ, मूल नक्षत्र वाली कभी थकती नहीं है। कोई भी आया ये काम कर दो, कर दिया, वो आया ये काम कर दो, कर दिया। यानी पूरा परिवार अगर मूल नक्षत्र की लड़कियों पर निर्भर रहता है तो यह कोई गलत नहीं है और ये सबके लिए सेवा भाव करती हैं, सबके लिए कुछ ना कुछ काम करके देंगी, किसी भोजन पानी सब, और अपना काम भी ये करती रहेंगी। अब शिक्षा दीक्षा के मामले में आप देखिए तो शिक्षा दीक्षा इनकी बहुत मेहनत करने के बाद सफल होती है, लेकिन यह है कि इनके परिवार वाले इनको शिक्षा देने में कोई कमी नहीं रखते हैं, लेकिन ये पढ़ने लिखने की अपेक्षा धन कमाने की ज़्यादा सोचती हैं, इसलिए ये कम शिक्षा के बावजूद भी ये मेहनत करके अच्छा धन अर्जित करती हैं। भाई पराक्रम स्थान। अब मैंने बताया आपको कि धनु राशि की यानी कि मूल नक्षत्र की महिलाओं को बहन भी होता है, भाई भी होता है और सब लोग इनको प्रेम करें या ना करें, लेकिन ये अपने भाई बहनों को बहुत अत्यधिक प्रेम करती हैं। माता मित्र मकान सुख। मूल नक्षत्र वाली जो महिलाएं हैं, लड़कियां हैं, यह अपनी माता का विशेष सम्मान करती हैं और इनकी माँ भी अपनी मूल नक्षत्र की लड़की का विशेष ध्यान रखती है। उसका खाना पीना, अगर किसी ने उसको अधिक काम करवाया तो वो उल्टे उससे झगड़ लेंगी, क्या है एक, एक ही लड़की को बार बार लोग काम करवा रहे हैं ये वो। तो जो इनको अपना मातृ प्रेम मिलता है, इनकी माँ का जो सुख सहयोग मिलता है, इसका इनके अंदर बड़ा गहरा असर पड़ता है और ये अपनी माँ का बहुत सम्मान करती हैं। वैसे तो ये अपने पिता का भी सम्मान बहुत करती हैं, लेकिन माँ के मामले में ये बहुत सतर्क रहती हैं। कभी भी ये कुछ धन कमाएंगी, अपने लिए ये गहना आदि नहीं बनाएंगी, लेकिन माँ के लिए कुछ ना कुछ कपड़ा गहना कुछ ना कुछ ज़रूर बना के देती हैं। इनकी माँ नहीं चाहते हुए भी कि नहीं लेंगे, लड़की की है, लड़की का नहीं लेना चाहिए आदि, लेकिन ये ज़बरदस्ती ला के उसको नहीं लेना ही पड़ेगा, जिद करेंगी और अंत में इनकी माँ को लेना भी पड़ता है।
इसी कारण कहा गया है कि मूल नक्षत्र की जो महिलाएँ होती हैं, लड़कियाँ होती हैं, वो अपने माँ की एक प्रकार की जीवन रेखा होती है। विद्या स्थान, संतान स्थान। अब मूल नक्षत्र की जो लड़कियाँ हैं, इनकी पढ़ाई लिखाई मैंने आपको बताया कि पढ़ाई लिखाई के मामले में ये वैसे तो मेधावी होती हैं पढ़ने लिखने में, क्योंकि जिद्दी होती हैं। मूल माने जड़, जड़ जिद्दी, जो इस चीज़ को ये पकड़ लिया उस चीज़ को ये छोड़ती नहीं है। इन्होंने सोच लिया कि मुझे डॉक्टर बनना है तो ये बनेंगे, दिन रात मेहनत करेंगी और अपने उद्देश्य को ये जब तक हासिल नहीं कर लेंगी यह कभी थकती नहीं है। मूल नक्षत्र की लड़कियाँ समय से अपनी पढ़ाई पूरी कर लेती हैं। हाँ, अगर इनके परिवार वालों का भी इनको बराबर सहयोग मिला, पढ़ाई के लिए इनको हर तरह से सहयोग परिवार वाले करते हैं, तो ये अच्छी पढ़ाई करती हैं और एक दिन ये बहुत अच्छे पद पर जाती हैं। अगर इन्होंने बिजनेस की पढ़ाई किया तो वैसे तो ये कई विषयों की जानकारी रखती हैं और हमेशा ये वो बिजनेस शुरू करती हैं जिसकी इन्होंने पढ़ाई बाद में की है। पहले की पढ़ाई इनका यह ज्ञान रहता है, लेकिन इनकी पढ़ाई के से हट के इनको दूसरे विषय में नौकरी या बिजनेस करने का अवसर प्राप्त होता है। रोग शत्रु कर्जा। अब मूल नक्षत्र की जो महिलाएँ हैं, इनको मैंने आपको बताया कि ये जिसको धन की मदद कर दी, आप मान के चलिए कि वह व्यक्ति धन लेने के बाद फिर धीरे-धीरे इनके विरोध करने लगेगा और बड़ी मुश्किल से इनका एक तो धन वापस करेगा। धन वापस करने के बाद भी वो इनका किसी न किसी तरह से गुप्त शत्रु ही रहेगा, मित्र तो वो पक्का बन नहीं सकता। वैसे तो ये एक बार जब समझ जाती हैं तो दोबारा उसे मदद करने में ये भी आनाकानी करती हैं, लेकिन यह है कि ये किसी को दुखी देख के बड़ी जल्दी द्रवित हो जाती हैं और फिर उसकी मदद कर ही देती हैं। तो कभी-कभी मदद इतना ज़्यादा कर देती हैं कि आदमी को आवश्यकता कम है और ज़्यादा सहायता मिल गई, तो वो ये समझने लगता है कि इसको बुद्धि कम है, यानी कि उस वो अपने आप को बहुत होशियार और इनको मूर्ख समझने लगता है। ये समय का उलटफेर होता है कि जो बहुत समझदार बनता है वो फिर जाकर इसी मूल नक्षत्र की महिलाओं के सामने उसे गिड़गिड़ाना ही पड़ता है। ये भगवान की कृपा इन लोगों के ऊपर होती है और तब वो अपने ज़मीन पर असलियत पे आता है। फिर भी ये ना चाहते हुए भी उसकी कुछ ना कुछ मदद ज़रूर करती है।
शादी विवाह वैवाहिक जीवन। अब आप देखोगे कि चूँकि मूल नक्षत्र की महिलाएं की शादी थोड़ी लेट होती है और लेट होने के साथ साथ चूँकि इनका पति लंबे कद का होता है, गोरा चिकना सुंदर होता है, ये अपने पति की बड़ी सेवा करने की कोशिश करती हैं, क्या पावें, क्या उसको खिला दें, क्या पहना दें, और अधिक सेवा ही इनके लिए नुकसान करता है। फिर बाद में ये होता है कि घर में चर्चा होने लगता है, अरे वो तो खाली एक ही आदमी अपने पति की ही खाली सुनती है, करती है। तो इनके घर में ससुराल में बेवजह इनको विरोध झेलना पड़ता है। वैसे करती ये सबकी हैं, अपनी सासू का भी पूरी सेवा करेंगे, ससुर की भी सेवा करेंगे। हाँ, ससुर इनकी बात का हमेशा समर्थन करता है, इनका ध्यान रखता है। इनको किसी ने अगर कुछ कहा तो तुरंत इनका ससुर उसको डांटे बिना बैठेगा नहीं, क्योंकि इनका ससुर है जो इनको समझता है कि उनकी बहू बहुत अच्छी है और घर के सभी लोगों का ध्यान रखती है। कभी-कभी तो इनके पति भी इनके ऊपर बेवजह नाराज़ हो जाएंगे, तुमने उनके लिए वो नहीं किया, उनके अपने लिए नहीं बोलेंगे, क्योंकि अपनी वो शिकायत करने का इन्हें कोई मौका देती भी नहीं है। तो अपनी शिकायत नहीं, लेकिन वो जब कोई किसी की कमी ढूंढना ही है तो कुछ ना कुछ मिल ही जाती है। तुमने भाई को ये नहीं दिया, बहन को ये नहीं दिया, माँ को ये, तो बेवजह, जबकि ना इनकी सासू इनकी शिकायत करेगी, ना इनकी ननद इनकी शिकायत करेगी। लेकिन चूँकि ये राशि क्या होता है, थोड़ा जिद्दी और गुस्सैल होता है, फिर ये मुँह फुलाएंगी, गुस्सा करेंगी अपने पति से, तो इनका गुस्सा अस्थाई होता है। ये एक एक दिन पूरा बात नहीं करेंगी पति से, भले पति घर में ही हो, साथ में ही रहता हो, लेकिन अगर ये नाराज़ हैं और वो सामने से इनको फिर फुसला के बहला के बात नहीं किया तो ये बड़ी जल्दी झुकती नहीं है। इसलिए कुछ समय के लिए ये अपने जिद्दी स्वभाव के कारण बहुत गुस्से में रहती हैं, यहाँ तक कि कभी-कभी तो खाना पानी भी छोड़ देती हैं। लेकिन यह है कि तुरंत परिवार में पूरी हलचल मच गया। अगर मूल नक्षत्र की महिलाएं नाराज़ हो गई तो सबको समझ आता है, ये काम करेंगी सबके लिए, इनको ये चाहिए उनको चाहिए, लेकिन अपने लिए ना खाएंगी ना पिएंगी कुछ, और बोलेंगी भी नहीं, गुस्से में रहेंगी। तो जब तक इनका गुस्सा शांत नहीं होता, फिर परिवार वाले मिलकर इनको बातें करना, इनको खुश रखने के लिए हंसाना, इधर की बातें करना, उधर की बातें करना, फिर धीरे धीरे करके ये शाम तक माहौल इनका कंट्रोल हो जाता है और इनका गुस्सा भी शांत हो जाता है। फिर वही हँसी खुशी का माहौल आ जाता है। हाँ, अगर ये नाराज़ हैं और इनकी ससुर को पता हो गया या सासू को पता हो गया तो वो तुरंत सतर्क हो जाते हैं। तुरंत इनसे क्या कारण है पूरी बात की जानकारी करके और उस मामले को जब तक वो हल नहीं करा देते हैं वो भी बेचैन हो जाते हैं, क्योंकि ये सेवा खूब करती हैं अपने सास ससुर की, ननद की, जो भी है। पति की सेवा में भले कोई इनकी कमी रह जाए, लेकिन अपने सास ससुर की सेवा में ये कोई कमी नहीं रखती हैं। हाँ, ये है कि बहुत कम ही लोग इनकी प्रशंसा करते हैं, जबकि ये अपनी प्रशंसा सुनने के लिए हमेशा व्याकुल रहती हैं। कोई इनकी प्रशंसा कर दिया तो ये गदगद हो जाती हैं और फिर इसके बाद ये उसके लिए जो भी सेवा सत्कार है करती रहती हैं। नातेदार रिश्तेदार भी अगर इनके घर में आते हैं तो इनकी ये उनका भी पूरा ध्यान रखती हैं। एक्सीडेंट, दुर्घटना, मृत्यु स्थान। अब चूँकि मूल नक्षत्र की जो महिलाएँ हैं वो वैसे तो गाड़ी घोड़ा चलाने की शौकीन होती हैं, बहुत हिम्मती होती हैं, डर तो इनके अंदर होता ही नहीं है। ये सत्य की पुजारी होती हैं और सत्य पे ये अडिग रहती हैं, कभी भी ये समझौता सत्य के लिए नहीं करेंगी। जो है वो अगर इनका पति भी कोई गलती करता है तो मुंह पे बोल देती हैं। यही कमी है कि यह कभी-कभी अधिक सत्य बोल देने के कारण मानसिक बेचैन परेशान हो जाते हैं, क्योंकि सत्य सबको उतना प्रिय नहीं होता है। अब ये गाड़ी घोड़ा भी चलाती हैं तो सोच समझ के चलाती हैं, लेकिन ये है कि ये इनको कोई जोश दिला दे कि हमसे तेज़ चला के दिखाओ तो ये फिर जोश में आ जाती हैं। इसीलिए कहा गया है कि मूल नक्षत्र की जो महिलाएं हैं थोड़ी जोशीली ज़रूर होती हैं, लेकिन यह है कि सावधानी बनाए रखती हैं। गाड़ी घोड़ा चलाते समय भी ये, और विशेषकर अगर इनके परिवार का कोई सदस्य इनके साथ है तब ये किसी भी तरह के जोश में नहीं आएंगी और बहुत धीमी गति से गाड़ी चलाती हैं। धर्म स्थान, भाग्य स्थान। अब मूल नक्षत्र की जो महिलाएं हैं वो अपने भाग्य की अपेक्षा अपने कर्म पर विश्वास करती हैं, पूजा पाठ करती हैं, भगवान की बहुत भक्त होती हैं। जो मंत्र वगैरह इनके दिमाग में किसी ने डाल दिया, यह उस मंत्र का प्रतिदिन जाप करना, पूजा करना, भगवान के प्रति दीप आरती करना, यही इनका दैनिक क्रिया होता है। भाग्य भी इनका साथ देता है, जिससे इनको समय से संतान हो जाती हैं और संतान भी इनके अच्छे और बहुत सुंदर होते हैं।
और ये भी तीर्थ यात्रा, ये कहीं भी यात्रा करेंगी तो तीर्थ यात्रा का ज़रूर उसमें कुछ ना कुछ स्थान रहेगा। तो तीर्थ यात्रा की भी ये बड़ी शौकीन होती हैं और भगवान की का दर्शन करके, उनका पूजा पाठ करके इनको अति प्रसन्नता प्राप्त होती है। पिता स्थान, सम्मान, मान, प्रसिद्धि, कर्म। अब इनका पिता इनको सम्मान करता है, इनका पूरा ध्यान रखता है और इनके पिता को ये पता होता है कि इनकी लड़की बड़ी भोली है, सीधी है, इसको कुछ भी कोई लोग कह दो, ये अगर कोई जिद पे नहीं आए तो ये किसी बात को ध्यान नहीं देती हैं, कह दिया कह के चला गया, कुछ नहीं। हाँ, ये है कि कोई बार बार जब इनको परेशान करता है तब ये बहुत क्रोधित हो जाती हैं। यहीं पर इनके पिता अपनी लड़कियों का पूरा ध्यान रखते हैं, कभी-कभी तो दूसरों को डांट देते हैं, लेकिन जहाँ इनकी शादी होती है तो ये अपने ससुर का सेवा भाव भी खूब करती हैं और इनका ससुर भी इनका बड़ा सम्मान करता है, इनके सुख दुख का हमेशा ध्यान रखता है। किसी ने अगर इनको मजाक में भी कोई बात कह दिया और उनके यानी इनके ससुर के कान पड़ गई, बहुत फटकारेंगे उसको, कदापि दूसरी बात बहू को ऐसी बात नहीं बोलना चाहिए। कहने का मतलब कि ये जितना अपने ससुर का ध्यान रखती हैं, इनका ससुर भी इनको उतना ही ध्यान रखता है और बिल्कुल अपने बच्ची जैसा इनका बात भी करेगा और ये कोई बात कहेंगी तो तुरंत मान लेते हैं। इसलिए ये देखा जाए कि इनके और इनके पति के बीच में तो खिटपिट होती रहती है, लेकिन यह है कि इनका ससुर बीच में पड़ के कभी झगड़े को आगे बढ़ने नहीं देते हैं। लाभ स्थान, अब चूँकि मैंने आपको बताया कि मूल नक्षत्र की जो महिलाएँ होती हैं अपने कर्म से, मेहनत से इतना लाभ प्राप्त करती हैं कि कभी-कभी तो वो अपने अकेले अपना इतना कमाई कर लेती हैं कि पूरे घर का खर्चा संभाल सकते हैं। इसलिए ये जब एक बार अपना बैंक बैलेंस बनाना चालू करती हैं, कुछ ना कुछ ये धन जोड़ती रहती हैं और आप देखोगे कि इनके गहनों की भी संख्या अच्छी खासी रहती है। ये सोने की बड़ी शौकीन होती हैं, चांदी बहुत कम ही खरीदेंगी, बहुत गया गुजरा समय हो तो भले ही ये चांदी का कोई सामान खरीदें, ये हमेशा गोल्ड की लालची होती हैं और गोल्ड में हमेशा धन इन्वेस्ट करती हैं। इसलिए ये अपने शादी तक काफ़ी कुछ गोल्ड का जेवरात आदि बना लेती हैं। बाद में अपने सास ससुर और पति से भी कुछ ना कुछ गोल्ड की मांग भी करती हैं और वो इनको प्राप्त भी होता है। यह है कि अपने जवाहरात को ये बहुत सुरक्षित रखेंगी। ये घर में रखने की अपेक्षा अपने बैंक में सुरक्षित रखेंगी। कोई त्यौहार आया तो उसको ला के अपने घर में पहनना सबके सामने, तब लगता है कि हाँ देखो इनके पास कितने गहने हैं, कितनी धनी महिला है ये। जब ये दिखाना चाहती हैं तो ये सबको फीका कर देंगी, इनके पास इतना रहता है। लेकिन ये ज़्यादा शोबाजी करना पसंद नहीं करती हैं। यात्रा स्थान, व्यय स्थान, विदेश। अब चूँकि मूल नक्षत्र की महिलाएं अपने पति के साथ, अपने बच्चों के साथ ज़्यादा टहलना घूमना पसंद करती हैं। यात्रा के दौरान ये खरीद फरोख्त भी करती हैं। वहाँ पर कभी-कभी ये जल्दबाजी में कोई सामान खरीदने में धोखा भी हो जाता है, गलत चीज़ें भी मिल जाती हैं, डुप्लीकेट भी। लेकिन यह है कि वैसे तो ये बहुत खरीद फरोख्त में सावधान रहती हैं, कोई भी चीज़ खरीदने से पहले उसका अच्छी तरह मोल भाव करेंगी। जब इनको पूरा विश्वास हो जाएगा कि इसकी सही कीमत यह है, सही सामान यह है, तब ये वो चीज़ खरीदेंगी। परंतु आज के युग में चालाकों से भरी हुई इस दुनिया में भी ये लोग धोखा खा ही जाती हैं। फिर भी ये अपने को उतना कोई दुखी नहीं मानती हैं। जो हो गया हो गया, ले आए सामान नहीं सही निकला तो भी कोई ये विशेष अफसोस नहीं करती हैं। अगर इनके घर में भी कोई ले आया तो इसको ऐसी इस तरह से हंस के बात को टाल देंगी, जाने दो, हो गया, आ गया। मतलब ये किसी मामले को बढ़ाना पसंद नहीं करती हैं। हाँ, यह है कि वृद्धावस्था में इनकी अच्छी प्रशंसा होती है, इनके काम की लोग कद्र करते हैं, इनको सम्मान देते हैं और ये भी एक अच्छी आज्ञाकारिणी महिला की तरह अपने पूरे परिवार का ध्यान रखती हैं। तो मित्रों, मैंने आज आप लोगों को मूल नक्षत्र के महिलाओं के विषय में बताया। मुझे आशा है कि ये वीडियो आप लोगों को ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।